नमस्कार सभी को, आपके अपने चैनल में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। तो देखिए स्टूडेंट्स, जो भी आपके मन में जो क्वेश्चंस आ रहे हैं, आपके मन में जो चिंता की लकीरें आ रही है, जो कौतूहल बना हुआ है कि जो प्रोग्रामर एग्जाम जो हुआ है 2024 उसकी कट ऑफ क्या रहने वाली। तो देखिए स्टूडेंट्स, ये जो कट ऑफ मैं आपको बताने वाला हूँ वो अलग-अलग जो भी ग्रुप्स है उनसे एक्साई करके और अलग-अलग जो भी मेरे पास कॉल्स आए, जो मैसेजेस आए, उनसे एक्साई करके कट ऑफ बने हुई है। और जितने भी आपके Telegram ग्रुप है वो है, वो है उन सभी से कंबाइन करके कट ऑफ बने हुई है। और मुझे नहीं लगता है कि इससे कट ऑफ कम रहने वाली। तो देखिए, बहुत सारे जो स्टूडेंट्स है वो मेरे जो विचार है उनके साथ कंपेटेबल भी हो सकते हैं और नहीं भी हो सकते, मतलब मेरे विचारों के साथ वो एग्री भी हो सकते हैं और मेरे विचारों के साथ वो अगेंस्ट भी जा सकते हैं। तो देखिए, मुझे जो लगता है वो मैं कट ऑफ बता रहा हूँ, बाकी जो आरपीएससी निकालेगी वो ही फाइनल कट ऑफ होगी। और फाइनल जो आंसर, जो आपके आंसर की जो आएगी उसके अंदर ऑलमोस्ट आपके तीन या चार, दो क्वेश्चन तो सीधे सीधे डिलीट हो गए। उसके अलावा भी अगर आप ज़्यादा आर्ग्यूमेंट करोगे तो उसके ऊपर तीन या चार क्वेश्चन आराम से डिलीट हो गए, ठीक है। तो वेरी करेगी। जैसे अब आईए एग्जाम से बहुत सारे स्टूडेंट कंपेयर कर रहे हैं कि भाई आईए एग्जाम के अंदर भी कट ऑफ तो कम बताई थी और लास्ट के अंदर कट ऑफ बहुत ज़्यादा आ गई। तो आप चीज़ों को समझो, आईए एग्जाम के अंदर सबसे पहले नेगेटिव मार्किंग नहीं थी, इसके अलावा आईए एग्जाम के अंदर क्वेश्चन डिलीट हुए, तो क्वेश्चन डिलीट हुए तो वो जो मार्क्स है वो सभी के अंदर डिस्ट्रीब्यूट हो गए, ठीक है। तो आप आईए से कंपैरिजन मत करो क्योंकि आईए के अंदर नेगेटिव मार्किंग नहीं थी, यहाँ नेगेटिव मार्किंग है और हार्ड नेगेटिव मार्किंग मतलब रेश नेगेटिव मार्किंग, मतलब one by third negative marking है। तो दोनों के अंदर जमीन आसमान का अंतर है, ठीक है। तो आप ऐसे तुलना मत करो कि भाई उस समय ये बताया था, ये बताया था। और भी मैं बता रहा हूँ, ये जो कट ऑफ मैं बताने जा रहा हूँ, प्रेडिक्ट की है मैंने, वो ध्यान रखना है कि भाई आरपीएससी की फाइनल जो आ, आंसर की आएगी, फाइनल जो कट ऑफ आएगी वो ही मान्य होगी। ये मेरे निजी विचार है और बाकी स्टूडेंट्स को जिनको भी आर्ग्यू है बिल्कुल आर्ग्यू कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि ये हमारा जो राजस्थान लोक सेवा आयोग का जो प्रोग्रामर का जो सेकेंड टाइम का जो एडवर्टीजमेंट निकला था सत्रह पाँच का, उस समय जो आपकी सीटें थी ये देख लो टोटल तीन सौ बावन है, जिसके अंदर जनरल की ये है, एससी की ये, एसटी, ओबीसी, एमबीसी, ईडब्ल्यूएस। तो मैंने सभी की जो आपके जो कट ऑफ है वो अलग से वैसे निकाल दिए। यहाँ पे देखो तो कट ऑफ मेरा एस्टिमेशन ये है, तो जनरल की 135 पोस्ट है तो बिल्कुल कट ऑफ 135 से 140 के अंदर जाएगी दुगुनी। और मैं बोल रहा हूँ इससे कम कट ऑफ नहीं जाएगी जहाँ तक मेरा अंदाजा है, क्योंकि किसी भी स्टूडेंट्स के कम नंबर नहीं आ रहे हैं, ठीक है। और सीटें हमारे पास क्या है कि आईए की तरह दो दो हजार सीटें नहीं है, इतनी ज़्यादा सीटें नहीं है हमारे पास, क्या सीटें कम है। तो यहाँ पे देखोगे तो 135 सीटें ही है। तो ऑब्वियस सी बात है पेपर सेकंड सिंपल आया था, पेपर फर्स्ट आप बोल सकते हो 40 मार्क्स का जो था वो उसमें थोड़ा स्कोरिंग करना मुश्किल था, क्योंकि जनरल जो जनरल नॉलेज का तो किसी ने अटेंड किया नहीं, बहुत कम ने किया, पर जिसने भी किया है वो ऑलरेडी क्या हो जाएगा कि भाई फिल्टर होके ऊपर आ रहा है टॉप में, ठीक है। तो ये जो मतलब मेरे ख्याल से मिनिमम कट ऑफ है, बिल्कुल कट ऑफ यहाँ इसके आसपास रहनी चाहिए। तो जनरल की दुगुने 135 से 140 और फाइनल कट ऑफ बिल्कुल 123 प्लस जाएगी, ठीक है। ईडब्ल्यूएस की आपकी 38 सीट है तो 130 से 135 कट ऑफ और 138 प्लस जाएगी, ये 140 भी जा सकती है। ओबीसी की चौवन सीट है, 130 से 125, ये दुगुने विद्यार्थियों की जो कट ऑफ है और 138 प्लस कट ऑफ जाएगी। एससी की बासठ सीट है, 108 से 112 और ये 115 जाएगी। एसटी की 46, 105 से 110, 112 जाएगी। और एमबीसी की 17 सीटें हैं, 115 से 120 कट ऑफ जाने की उम्मीद है और 122 प्लस फाइनल जाएगी। तो मेरा तो ये मानना है कि फाइनल के अंदर थोड़ा सा और उछाल देखने को मिल सकता है एक एक नंबर का नीचे वाली श्रेणी के अंदर जो भी आपकी कैटेगरी है उसके अंदर, क्योंकि देखिए स्टूडेंट अगर आप वैसे ही नॉर्मल सा अगर मान के चलो तो कम से कम जो स्टूडेंट्स है फॉर्म बहुत सारे लोगों ने भरा था। इसके अलावा जो हमारी अटेंडेंस थी वो 36% थी, पर इसके बावजूद भी कहीं ना कहीं स्टूडेंट्स ने अच्छा स्कोर किया है, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट जिन्होंने स्कोर किया उन्होंने अभी तक अपने मार्क्स नहीं बताए, वो बस क्या कर रहे हैं कि वेट एंड वॉच कर रहे हैं कि कितनी कट ऑफ जा सकती है, ठीक है। तो कट ऑफ बिल्कुल ही जाने की उम्मीद है। तो जो भी आपके आर्ग्यूमेंट्स है इसके ऊपर प्लीज मुझे कमेंट जरूर कीजिएगा कि ये कट ऑफ बहुत ज़्यादा बताइए सर, आपने बहुत कम बताइए। तो देखिए ये तो जिसके कम नंबर आ रहे हैं वो कहेगा सर आपने बहुत ज़्यादा बताइए, जिसके ज़्यादा नंबर आ रहे हैं वो बोलेगा कि सर यस आपने कट ऑफ बताई बिल्कुल सही बताइए। तो देखो एग्री और डिसएग्री करना यहाँ पे दोनों तरह के व्यक्ति मिलेंगे, दोनों तरह के स्टूडेंट्स मिलेंगे, ठीक है। इसके अलावा भी अगर आपकी कोई दिक्कत हो तो प्लीज़ मेरे को कमेंट कीजिए, नेक्स्ट वीडियो के अंदर मैं लेके आऊँगा। तो निराश नहीं होना है सभी को, उम्मीद नहीं हारनी है। जब तक आरपीएससी क्लियर कट बाहर नहीं कर देती है हमें रेस से, तब तक अपने को क्या मान के चलना है कि हमारा सिलेक्शन हो रखा है प्रोग्रामर में, ठीक है। तो आपका सिलेक्शन हो रखा है प्रोग्रामर में, हमेशा मान के चलना है, उम्मीद नहीं छोड़नी है। ओके, चलिए, थैंक यू।